क्या सी लगी ये द्रिश? है ना बहुत खुबसूरत कजारा? ये तस्वीर देखकर आप सोच रहे हूँगे कि ये कहां कि तस्वीरे पूर्थी नदी है तो चलिए आपको बता देते हैं ये यम्ना नदी है हां वही दिल्ली वाली यम्ना नदी जो कुछ समय पहले ऐसे दिखती थी लेकिन आज ऐसे दिख रही है अब इतनी खुबसूरत दिख रही है कि अपने आखों पर यकीन नहीं हो रहा है कि यह वही यम्ना नदी है जिसकी सफाई पर धेरों रुपे खर्च हो चुके थे लेकि साफ नहीं हो पाई अब तो इस खुबसरत नजारा को देखकर दिल करता है देखती ही रहूं आपको पता है ये कैसे हुआ यमना इतनी स्वाच और खुबसरत कैसे हो गई अगर नहीं पता तो चलिए हम आपको बताते हैं यमना का यह कारकल्प हुआ है उसके कारण जिससे आज पूरी दुरिया परिशान है जी हाँ बिलकुँ सही सोच रहे हैं करोना का ही अपड़िनाम है करोना जहां इंसान के ये अविशाब बन कर आया है तो वही प्रकति के ये वर्दान सावित हो रहा है इस करोना के कारण प्रकृतिया सच हो गई है नदिया निर्मल हो गई है जानते कैसे लॉकडाउन की बज़े से लॉकडाउन की बज़े से देजभल में फैक्टरिया बंध है जिसका यह परिनाम हुआ है कि प्रकति अपने अस्री सरूप में आ गई है जहां एक और देश के सभी राज्यों और सहरों की वायू गुनवन्ता में सुधार हुआ है वही गंगा और यमना जासी बेहत प्रदोशित पोचुकी नदिया भी साफ दिखने लगी है जहां पहले इनका पानी काला गंदा दिखता था वहाँ अभिया पानी स्वच और निर्मल दिखाए दे ली है यमना की अभी डलता और निर्मलता के लिए केंदरवाद दिल्ली सरकार के प्रयास लिते करी तीन दसकों से बेसक काम्याब ना हो सके हो लेकिन इस लॉक्डाउन के दौराई नदी खुद ही अपने आपको साफ कर लिया है नदी का जल नीला होने के साथ ही नजदीक जाने पर उसकी तली भी इस वक्त दिखाई दे रही है यानि यमना नदी ने खुद को पुनर जिवित करने का अपना एक अलग मॉडल पेस किया है आपको जानकर हैरानी होगी केवल यमना ही नहीं पुर्य देश की नदियों का पानी इस वीच साफ हुआ है बायू प्रजिशन घटा है और प्रकति एक वाफिसे जी उठी है इस खुद्षर देश को देखकर लग रहा है मानो प्रकति खुद के लिए रिफ्रेस्ट बटन दवा ली है मदवनी न्यूज अपडेट कीए प्रस्तुती आपको अच्छी लगी तो लाइक केजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर केजिए अगर कोई सुझाब हो तो हमें कमेंट जरू कीजिए धन्यवाद झाल